हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप बना रही है। कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और साथ ही साथ यहाँ पर आप फिंगर्स को देख सकते हैं, काफी थिक है इनकी फिंगर्स और इसी वजह से काफी अच्छी एनर्जी और स्टेमिना इनके भीतर रहने वाला है। अब देख सकते हैं बेस फैलेंजेस जो हैं इनके सभी फिंगर्स के काफी थिक नजर आ रहे हैं। उसके साथ ही साथ काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएँ इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएँ यहाँ पर आपको नजर आ रही होंगी, लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं। यह इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी और फ्रेंडली नेचर को। ऐसे व्यक्ति जिनके सभी फैलेंजेस के ऊपर ऐसी रेखाएँ हो बहुत फ्रेंडली नेचर के होते हैं, लेकिन अगर कुछ आड़ी रेखाएँ भी हों तो कुछ अल्टरेशन आ जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ आड़ी रेखाएँ भी हैं जो व्यक्ति को थोड़ी अग्रेसिव नेचर भी देती हैं। तो यहाँ पर एट टाइम्स ये काफी अग्रेसिव हो सकते हैं और जिस वजह से अपने खास रिश्तेदारों और खास रिलेटिव्स के साथ मनमुटाव भी कर सकते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स की लेंथ को, तो यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ काफी ज्यादा है। आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर जो शनि फिंगर है उसकी जो फर्स्ट फैलेंज है इसके हाफ को भी क्रॉस कर रही है और काफी अच्छी लंबाई में, जिस वजह से यहाँ पर क्रिएटिविटी इनकी काफी अच्छी रहेगी। और इवन ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर टाइप के होते हैं, एडवेंचरस होते हैं, लाइफ में डिसीजंस लेते वक्त भी कई बार रिस्क ले बैठते हैं, इस तरह की नेचर रहेगी। ऐसे व्यक्ति के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले लेते हैं और गैम्बलिंग वाली जगहों पर भी अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी जगहों पर भी अपना पैसा लगा बैठते हैं, क्योंकि थोड़ी रिस्क टेकिंग जो कैपेसिटी ऐसे व्यक्ति की ज्यादा रहती है जिनकी सूर्य फिंगर लंबी हो। और अगर देखा जाए इनकी बृहस्पति फिंगर को तो थोड़ी टिल्टेड है शनि फिंगर की तरफ, जिस वजह से स्पिरिचुअलिटी काफी ज्यादा रहेगी, लेकिन थोड़ी वैराग्य की भावना इनके अंदर ज्यादा रहेगी। और यहाँ पर लीडरशिप क्वालिटीज में भी थोड़ी कमी आती है अगर बृहस्पति फिंगर टिल्टेड हो और शॉर्ट हो। और आप देख सकते हैं इनकी शनि फिंगर काफी अच्छी लेंथ में और बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति काफी हार्ड वर्किंग होते हैं और अपनी मेहनत के बलबूते पर ही लाइफ में तरक्की कर पाते हैं। आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर, मरकरी फिंगर यहाँ पर अच्छी लंबाई में है जो इनके सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज के करीब पहुँच रही है, लेकिन मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट होती हुई भी नजर आ रही है।
जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी अच्छे रहेंगे। थोड़ी शाई नेचर, लेकिन यहाँ पर ज्यादा लो सेट नहीं है, हल्का सा लो सेट ही है इस फिंगर में, तो हल्की शाई नेचर रह सकती है। अदरवाइज अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस स्किल्स इनके भीतर रहने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, और उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट ज्यादा लो सेट नहीं है, सभी माउंट्स को यहाँ पर बहुत अच्छी स्पेस मिल पा रही है। और इवन इनके बृहस्पति माउंट के ऊपर तो दो से तीन प्रोग्रेस लाइंस भी मुझे नजर आ रही हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा कि इन रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लोजअप में आपको काफी क्लियर नजर आ रहा होगा इनका बृहस्पति माउंट, और इस माउंट के ऊपर यहां से निकलकर ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएं आपको काफी क्लियरली दिखाई दे रही होंगी। इस तरह की रेखाएं जिन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं काफी लकी होती हैं, और जिनके भी हाथ पर ऐसी रेखाएं हों ऐसे व्यक्ति जिंदगी में काफी अच्छी प्रोग्रेस पा लेते हैं। तो यहाँ पर प्रोग्रेस की कोई कमी नहीं है। जैसे हमने देखा इनकी जो बृहस्पति फिंगर है वो भी थोड़ी सी टिल्टेड है शनि माउंट की तरफ, जिस वजह से स्पिरिचुअलिटी भी काफी अच्छी रहेगी इनके अंदर। और यहाँ पर बुद्धाजाई का चिन्ह बन रहा है, एक आई का चिन्ह जिसको हम बुद्धाजाई कहते हैं, यव का चिन्ह भी इसको कहा जाता है। यह चिन्ह भी स्पिरिचुअलिटी को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति काफी लकी होते हैं जिनके हाथ पर ऐसे शुभ चिन्ह हो, और बृहस्पति माउंट उभरा हुआ है, जिस वजह से समाज में भी इन्हें काफी अच्छा मान सम्मान मिलेगा। अब बात करते हैं शनि माउंट की। शनि माउंट थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से लाइफ में काफी हार्ड वर्क रहता है व्यक्ति की, काफी मेहनत करनी पड़ती है तभी रिजल्ट्स मिल पाते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर शनि रेखा को भी, शनि रेखा मुझे यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है। और आप देख सकते हैं मिडल से, हैंड के मिडल से यहाँ पर इनकी शनि रेखा शुरू हो रही है, और कुछ इस तरह की शनि रेखा जो कंप्लीटली शनि माउंट तक और हार्ट लाइन के साथ ही मर्ज हो रही है, पहुंच रही है, जिस वजह से लाइफ में मेहनत भी रहेगी और काफी अच्छी प्रोग्रेस भी इनकी लाइफ में रहने वाली है। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से बहुत ज्यादा नेम एंड फेम की हम यहाँ पर उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन सूर्य रेखा मौजूद है, जिस वजह से लेटर एज में चलकर इन्हें काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में जरूर मिल जाएगी। अब देख सकते हैं यह जो सूर्य माउंट का एरिया है, यह जो एरिया है यह थोड़ा सा अंदर की तरफ दब रहा है, और यहाँ पर एक सूर्य रेखा जो लगभग इस साइज की और कुछ ओवरलैपिंग के साथ यहाँ पर एक और रेखा है। इस तरह की सूर्य रेखाएं मौजूद हैं। यह रेखाएं व्यक्ति को लेटर एज में बेनिफिट देती हैं। अगर यह लंबी रेखाएं हो तो व्यक्ति छोटी एज से ही फेमस होना शुरू हो जाता है, लेकिन यहाँ पर यह हार्ट लाइन के ऊपर से ही नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से इनकी जो नेम एंड फेम है, जो रिकॉग्निशन सोसाइटी में है, वो अच्छी रिकॉग्निशन इनको ओल्ड एज में देखने को मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके मरकरी माउंट को। मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएं यहाँ पर काफी क्लियर नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएं व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ देती हैं, एनहेंस करती हैं, और ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति सिंपैथेटिक नेचर का होता है। दूसरों के दुख दर्द दूर करने की कैपेसिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर होती है और जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएं यहाँ पर मौजूद हों उतनी ज्यादा इन्हें शुभ माना जाता है। तो यहाँ पर यह रेखाएं बेनिफिक हैं, व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स को, बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ देने वाली मानी जाती हैं। तो यह इस माउंट को भी स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रही हैं, तो यह काफी अच्छा चिन्ह है। और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट लाइन जो है इनकी बिल्कुल अच्छे कर्व में नजर आ रही है और कुछ इस तरह की शेप इनकी हार्ट की लाइन की, और उसके साथ साथ यहां से एक ब्रांच निकल रही है बृहस्पति माउंट की तरफ और एक we symbol create हो रहा है जिसको हम विष्णु चिन्ह कहते हैं। विष्णु सिंबल जिनके भी हाथ पर होता है ऐसे व्यक्ति काफी लकी होते हैं। यहाँ पर हमने देखा इनके हाथ में दो रिलीजियस चिन्ह है, एक विष्णु सिंबल है और दूसरा यहाँ पर बुद्धा साई का चिन्ह भी यहाँ पर काफी अच्छा बन रहा है। तो ऐसे चिन्ह व्यक्ति के लिए काफी लकी रहते हैं। विष्णु चिन्ह जिनके भी हाथ पर बनता है ऐसे व्यक्ति खूब प्रोग्रेस करते हैं लाइफ में। बेशक तो कुछ अप्स एंड डाउन्स रह सकते हैं क्योंकि वो एक अलग मैटर है, क्योंकि जहां जहां पर राहु रेखाएं अफ्लिक्ट करती हैं, राहु रेखाएं होती हैं या और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, वहां पर कुछ दिक्कतें लाइफ में आ सकती हैं। लेकिन ओवरऑल अगर पूरी लाइफ की प्रोग्रेस को देखा जाए तो जिनके हाथ पर ऐसे लकी चिन्ह होते हैं ऐसे व्यक्ति काफी प्रोग्रेस करते हैं। तो विष्णु सिंबल यहां पर है और जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उनको हमेशा मैं यही सजेस्ट करता हूं कि कभी भी किसी गलत वे से, रॉन्ग वे से पैसा कमाने की कोशिश ना करें। अगर लाइफ में ऐसा करते हैं तो उन्नति की बजाय अब उन्नति शुरू हो सकती है। तो इस वजह से इस चिन्ह को ऑस्पिशियस माना जाता है। और अगर ऐसा व्यक्ति जिनके हाथ में ये चिन्ह है सही रास्ते पर चले, धर्म कर्म के रास्ते पर चलता रहे तो लाइफ में खूब प्रोग्रेस पा लेता है। आगे आप देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है उसका कर्व काफी अच्छे कर्व में है, जिस वजह से थोड़ी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी भी इनकी रहेगी। उसके अलावा भी यहाँ पर आप देखते हैं डाउनवर्ड जाने वाले काफी सारे चिन्ह इनके हार्ट लाइन पर नजर आ रहे हैं। इस तरह के जो हल्की ब्रांचेस नीचे की तरफ निकलती हैं हार्ट लाइन से, यह इमोशनल बनाती हैं व्यक्ति को, लाइफ में इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं। यह जो रेखाएं हैं बहुत ज्यादा अच्छी नहीं मानी जाती और इवन समटाइम्स ऐसी रेखाएं ज्यादा होने की वजह से व्यक्ति को हार्ट से रिलेटेड कुछ दिक्कतों का भी सामना करना पड़ सकता है। तो थोड़ा सा हेल्थ के लिए भी यह रेखाएं अच्छी नहीं मानी जाती, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम या हार्ट से संबंधित किसी दिक्कत का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ सकता है ऐसी रेखाएं होने की वजह से। तो चलिए आगे देखते हैं इनकी माइंड लाइन को, क्या बताती है इनकी माइंड लाइन। आप देख सकते हैं इनकी जो माइंड लाइन है वो नीचे की तरफ झुक रही है और काफी लंबी माइंड लाइन है और यहां से इनकी लाइफ लाइन के साथ जुड़कर चलती हुई माइंड लाइन, और यहां से आप देख सकते हैं कुछ ऐसी तरह डिप ले रही है ये लाइन और चंद्र एरिया के ऊपर पहुंचती हुई।
इस तरह की माइंड लाइन होने से व्यक्ति काफी इमेजिनेटिव होता है, इमेजिनेशंस काफी ज्यादा रहती हैं ऐसे व्यक्ति के अंदर, कल्पनाशीलता काफी अच्छी होती है। और अगर ऐसा व्यक्ति इस कल्पनाशीलता का कोई अच्छा यूज करता है यानी, यानी उसको चैनलाइज कर लेता है तो यह बेनिफिट ले सकता है व्यक्ति। अदरवाइज यह झुकी हुई लाइन व्यक्ति को तनाव देती है, डिप्रेशन जैसी दिक्कत का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ सकता है। और यह रेखा यहाँ पर बहुत लंबी है, यह एक वजह रहती है कि व्यक्ति अपनी पुरानी बातों को नहीं भूल पाता। लाइफ में पुरानी से पुरानी अगर कोई घटना हुई है वो भी व्यक्ति को याद रहती है और ऐसे व्यक्ति को मूव ऑन करने में दिक्कतें हो, दिक्कतें होती हैं और ऐसा व्यक्ति जल्दी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाता। तो अगर इनके अंदर कोई क्रिएटिविटी है, कोई कला है, तो इन्हें उस कला का यूज करना चाहिए, जैसे कुछ राइटिंग करने की, कुछ कोई पेंटिंग की, या कोई भी ऐसा किसी म्यूजिक क्रिएट करने की, या कुछ भी ऐसा हो तो उसका इस्तेमाल करेंगे तो ये जो इमेजिनेशंस हैं ये चैनलाइज हो जाती हैं और ऐसा व्यक्ति लाइफ में प्रोग्रेस कर पाता है। अदरवाइज ये बहुत ज़्यादा लंबी माइंड की लाइन होना भी कई बार तनाव का कारण बनती है। और आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ बाहर की तरफ निकलती हुई जो इंडिकेट करती है व्यक्ति का संबंध किसी फॉरेन कंट्री से हो सकता है, विदेश यात्राएं हो सकती हैं, विदेश से इनकम हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर यह रेखा पूरी तरह से बाहर की तरफ निकल रही है कुछ इस तरह से, और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है। इस तरह की स्ट्रेट लाइन होने की वजह से बैकबोन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। और अगर एक कर्वी लाइन हो तो यह अच्छी हेल्थ देती है, तो यहाँ पर थोड़े से हेल्थ इश्यूज रहने के चांसेस भी रहते हैं। फॉरेन से रिलेटेड कोई काम ये कर सकते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम कर सकते हैं, या किसी मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़ सकते हैं, कुछ ऐसा काम जिससे विदेश से धन आने के चांसेस हो, तो इस तरह के चांसेस यह रेखा बढ़ाती है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं लाइफ लाइन लंबी है, जिस वजह से एज इनकी लंबी रहने वाली है। 80 के आसपास की एज को यह एंजॉय कर पाएंगे। उसके साथ साथ आप यहां पर देख सकते हैं अंदर की तरफ चलने वाली दो रेखाएं मौजूद हैं जिन्हें हम मंगल की लाइंस कहते हैं। इस तरह की रेखाएं होना व्यक्ति को एक तो हेल्थ में हेल्प करती हैं, व्यक्ति को हेल्थ अगर इश्यूज आते हैं तो वहां पर यह रेखाएं सपोर्ट का काम करती हैं। और दूसरा, ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना सकता है, किसी टेक्निकल क्षेत्र में हो सकता है, मंगल से जुड़े किसी काम में हो सकता है। तो यह रेखाएं, मंगल की रेखाएं व्यक्ति को काफी हेल्प करती हैं। इस तरह की रेखाएं होने से व्यक्ति को लाभ ही मिलता है और थोड़ा अग्रेशन भी बढ़ जाता है अगर इस तरह की रेखाएं हाथ में मौजूद हों। और शुक्र एरिया को देखा जाए तो शुक्र एरिया यहाँ पर उभरा हुआ है, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति को हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं। लाइफ में आ, कुछ हल्की प्रॉब्लम्स भी नजर आ रही हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसी रेखाएं जो आप देख सकते हैं आड़ी रेखाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं, यह वरी लाइंस कहलाते हैं। और फैमिली एरिया के ऊपर ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति को थोड़ी सी वरीज फैमिली की तरफ से मिल सकती हैं। चंद्र एरिया यहाँ पर स्टेबल है, माइंड की लाइन का चंद्र एरिया के ऊपर आना थोड़ा तनाव दे सकता है, अदरवाइज कोई भी मेजर प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर चंद्र एरिया के ऊपर नजर नहीं आ रही। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।